हेलो फ्रेंड्स, टेस्ट वाला के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम पेपर दो की जो सेकंड पार्ट है, पार्ट बी, उसकी इकाई चार देखने वाले हैं। इससे पहले हमने आपके इकाई तीन कंप्लीट कर ली है। आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो आप Playlist है सेकंड पेपर की, उसमें जाके आप पिछली यूनिट हैं देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यूनिट में क्या क्या है ये आप देख लीजिए, क्योंकि आपको देखिए सिलेबस सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आप किस यूनिट में क्या टॉपिक आपको दिए गए हैं। तो देखिए ये दो हज़ार बीस में नया टॉपिक एक तरीके से यूनिट नई जुड़ी है, जिसमें ये समाजशास्त्र के नाम से है। इसमें देखिए सामाजिक समरसता के घटक, सभ्यता, संस्कृति, भारतीय संस्कृति की विशेषताएं, संस्कार, वर्ण व्यवस्था, धर्म, पंचायती राज, सामुदायिक विकास में गैर सरकारी संगठन, एनजीओ की भूमिका, कुटुंब न्यायालय। जो आपके सरल टॉपिक हैं वो देखेंगे पहले, क्योंकि एकदम से अभी हम सामाजिक समरसता के घटक या सभ्यता, संस्कृति इस तरीके के टॉपिक पढ़ेंगे तो आप लोग भी थोड़ा सा जिन्होंने जो पहली बार इसको पढ़ रहे हैं उन्हें दिक्कत आ सकती है। इसलिए क्या है कि हम पहले इसमें जो ईजी टॉपिक हैं उन्हें पहले कंप्लीट करेंगे, है ना, ताकि आप लोग इस जो आपकी यूनिट है इससे कनेक्ट कर पाएँ अच्छे से। फिर हम धीरे धीरे करके ये सारे टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक रहेगा संस्कार। संस्कार क्या होते हैं, इनका क्या महत्व है, कितने प्रकार के होते हैं, इस तरीके के इसमें हम जो इस टॉपिक है इसके ये पार्ट हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले संस्कार क्या है, आप इसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे। जब प्राचीन संस्कृति में इनका महत्वपूर्ण स्थान है, जो हिंदू धर्म आपका है वह संस्कारों पर ही आधारित है, ठीक है। इसका अर्थ, संस्कार जो शब्द है इसका क्या अर्थ होता है, ये संस्कृत भाषा का शब्द है, इसका अर्थ होता है शुद्धिकरण। तो इसकी जो परिभाषा बनेगी वो आप लिख सकते हैं, व्यक्ति को समाज में उपयोगी बनाने, उसके मन, मस्तिष्क और शरीर को परिष्कृत करने वाले कृत्य हैं जो, या जो विधियां हैं वो संस्कार कहलाती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप संस्कार की परिभाषा बना सकते हैं। इनका सबसे पहला जो वर्णन मिलता है, संस्कारों का सबसे पहला वर्णन मिलता है आपके गृह सूत्र में। इसके अलावा यहाँ एक चीज़ और आप लिख सकते हैं, जो वैखानस स्मृति सूत्र है वहाँ पे संस्कार और जो यज्ञ उनमें अंतर पहली बार स्पष्ट किया गया था। संस्कारों की संख्या कितनी है, देखिए संस्कारों की वैसे तो कुल संख्या सोलह है। ये आपके वेदव्यास जो थे, महर्षि वेदव्यास, उन्होंने इसकी संख्या सोलह बताई थी, जबकि जो मनुस्मृति है उसमें संस्कारों की संख्या तेरह मानी गई है। इसी तरीके से जो महर्षि गौतम है उनकी गौतम स्मृति में इनकी संख्या को चालीस बताया गया। इसके अलावा कई और भी हैं, जैसे आ, एक आपके महर्षि अंगीरा हैं, उनके हैं, उनने भी कुछ बीस या पच्चीस ऐसे कुछ बताया था। तो आप ये दो या तीन याद रख लीजिएगा, इससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जो सोलह संस्कार हैं, पहले तो हम उन सभी सोलह संस्कारों के बारे में पढ़ते हैं कि उनमें क्या क्या है, और ये आपका थ्री मार्कर यहाँ से इन संस्कारों में से थ्री मार्कर आपका बन सकता है, या फिर आपका सीधा इलेवन मार्कर में ये सारे संस्कार पूछे जा सकते हैं, या फिर इनमें से कुछ संस्कार हैं उनको आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है।
तो नेक्स्ट देखते हैं, सबसे पहला जो संस्कार है यह है आपका गर्भाधान संस्कार। अब देखिए गर्भाधान संस्कार ये क्या होता है, क्या रहेगा, यह गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने के उपरांत प्रथम कर्तव्य है। गृहस्थ आश्रम से क्या मतलब है, जब व्यक्ति अपने ब्रह्मचर्य आश्रम को समाप्त करता है, आगे हम आश्रम को भी पढ़ेंगे तो वहाँ हम सभी आश्रमों को डिफाइन करेंगे। अभी आप यही इतना याद रखिए, जब ब्रह्मचर्य आश्रम से व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में जाता है, यानी कि वो विवाह करता है अपना, तो उसके उपरांत यह उसका प्रथम कर्तव्य होता है कि वह संतान की उत्पत्ति करे। संतान की उत्पत्ति, इसमें देखिए इसका क्या उद्देश्य होता है, श्रेष्ठ गुणवान चरित्रवान व सुंदर संतान को पैदा करे, ठीक है। शुभ मुहूर्त में विधि पूर्वक स्त्री व पुरुष के शारीरिक मिलन से गर्भाधान संपन्न करना, ठीक है, ये इसका उद्देश्य होता है, वो यही होता है, ठीक है। अब ये हो गया गर्भाधान संस्कार। इसके बाद आता है दूसरा संस्कार, पुंसवन संस्कार, ठीक है। यह गर्भाधारण के तीसरे माह में संपन्न होता है। इसका उद्देश्य है गर्भस्थ शिशु का स्वस्थ विकसित होना तथा पुत्र की प्राप्ति की कामना है। अब ये क्या है, देखिए हमारी जो प्राचीन संस्कृति है उसमें एक पुरुष प्रधान समाज था, तो पुरुष के जन्म को महत्व दिया जाता था, तो इसलिए इसमें ये जो पुरुष का जन्म है पुंसवन, उसका अर्थ ही पुरुष का जन्म होता है, तो ये यहाँ पे इसमें बताया गया है कि पुत्र प्राप्ति की कामना की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका तीसरा संस्कार है सीमांतोन्नयन संस्कार। सीमांतोन्नयन संस्कार, यह संस्कार आपका याज्ञवल्क्य की स्मृति में इस संस्कार के बारे में बताया गया है। तो इस संस्कार को गर्भधारण के आठवें मास में संपन्न किया जाता है। इसका उद्देश्य क्या होता है, गर्भस्थ शिशु व माता के स्वास्थ्य की रक्षा करना। इसके बाद आता है आपका चौथा संस्कार, यह संस्कार है जातकर्म संस्कार। जातकर्म संस्कार, यह संस्कार शिशु के जो जन्म होगा उसके तुरंत पश्चात होगा। अभी देखिए जो इससे पहले के तीन संस्कार हुए थे यह गर्भावस्था वाले थे। जो पहला था वह गर्भाधान था, दूसरा था वह गर्भ के तीन माह पे होता है, और जो तीसरा था वह गर्भ के आठ माह में होता है, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से याद रखिएगा। अब जो चौथा संस्कार होगा जातकर्म संस्कार, यह शिशु जन्म के तुरंत पश्चात होगा, ठीक है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, नवजात शिशु की अशुभ शक्तियों से रक्षा करना, उसको जो दीर्घायु हो वह, ठीक है, अच्छा स्वास्थ्य हो उसका, तो ये इसके उद्देश्य होते हैं, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, नवजात शिशु को दो बूंद घी, छः बूंद शहद का मिश्रण अभिमंत्रित करके चटाया जाता है। माता व शिशु को स्नान कराना, माता शिशु को प्रथम दुग्धपान कराती है, ठीक है। तो ये आपका हो गया जातकर्म संस्कार, ठीक है। तो आप ये चार संस्कार हो गए। इसके बाद नेक्स्ट है आपका नामकरण संस्कार। यह आपका पांचवा संस्कार होता है। यह शिशु जन्म के बारहवें दिन किया जाता है। नामकरण का सीधा सा मतलब है शिशु का जो नाम रखा जाता है इसमें, ठीक है। नाम क्या होता है, किसी भी व्यक्ति की पहचान होती है, बृहस्पति स्मृति में इस जो यह नामकरण संस्कार है इसके बारे में बताया गया है, ठीक है। यहाँ पे उसमें ये बताया गया है कि ये जो संस्कार होता है तो इसमें क्या है कि बच्चे का जो शिशु है उसका नाम रखा जाता है और साथ ही साथ यज्ञ और भोज का आयोजन किया जाना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से ये आपका पांच संस्कार हो गया। इसके बाद आपका छठवां संस्कार है निष्क्रमण संस्कार। निष्क्रमण संस्कार यह शिशु के जो जन्म है उसके चौथे मास में किया जाता है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या होता है? शिशु को बाहर वातावरण के संपर्क में लाना, ठीक है। पहली बार उसे सूर्य की जो प्रकाश है उसमें ले जाया जाता है। निष्क्रमण का अर्थ ही होता है बाहर जाना, बाहर निकलना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं अन्नप्राशन संस्कार। अन्नप्राशन संस्कार ये आपका सातवां संस्कार है। यह शिशु जन्म के पाँचवें छठवें माह में होता है, ठीक है। जब शिशु के दांत निकलने लगते हैं तब उसको जो माता का दूध है उसके स्थान पर उसे ठोस आहार प्रदान किया जाता है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या होता है? शिशु के शारीरिक और मानसिक विकास अच्छे से हो सके, ठीक है। इसके बाद आएगा आपका आठवां संस्कार है आपका मुंडन या चूड़ाकर्म संस्कार। अब मुंडन या चूड़ाकर्म संस्कार इसमें क्या होता है? यह पहले तो ये कब होता है? शिशु जन्म के प्रथम वर्ष में, जब शिशु एक वर्ष का हो जाता है तब यह संस्कार किया जाता है, ठीक है। इस संस्कार में क्या रहेगा आपका? उसके मुंडन किया जाता है, उसके जो सिर पे बाल होते हैं उनको पूरी तरीके से हटा दिया जाता है, ठीक है। इसका मतलब उद्देश्य है यही कि बालों को अपवित्र मानकर उनको साफ किया जाता है ताकि बालों में जो कीटाणु होते हैं वो नष्ट हो जाए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका कर्णछेदन संस्कार। ये आपका नवा संस्कार है। यह शिशु जन्म के तीसरे अथवा पाँचवें वर्ष में किया जाता है, ठीक है। इस संस्कार का उद्देश्य क्या होता है? जो बालक है वह उसकी श्रवण शक्ति और सौंदर्य में वृद्धि करना, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि जो आपके कान छेदे जाते हैं उससे उनकी श्रवण शक्ति आपकी बढ़ती है, ठीक है। इसके बाद है आपका जो नेक्स्ट संस्कार रहेगा वह रहेगा दसवां, यह है आपका विद्या आरंभ संस्कार। विद्या आरंभ संस्कार यह जो बच्चा है उसके जन्म के पाँचवें वर्ष में प्रारंभ होता है। इसका उद्देश्य होता है बालक को अक्षर ज्ञान तथा विषयों का ज्ञान प्रदान करना। इसके बाद है आपका ग्यारहवां संस्कार है यज्ञोपवीत संस्कार। इसको उपनयन संस्कार या जनेऊ धारण करने वाला संस्कार भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट संस्कार है, ये आपसे थ्री मार्कर में पूछा जा सकता है, तो इसको आप याद रखिएगा। उपनयन संस्कार के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है। यह संस्कार होगा आपका तो आपकी बाल्यावस्था है उसका अंतिम संस्कार होता है। देखिए, जब अगर वह ब्राह्मण है तो आठवें वर्ष में होगा, अगर वह क्षत्रिय है तो ग्यारहवें वर्ष में, अगर वह वैश्य है तो बारहवें वर्ष में इस संस्कार को पूरा किया जाएगा, ठीक है। जो बालक होता है उसको जनेऊ धारण कराया जाता है, गुरु के संपर्क में लाया जाता है।
आपका जो अगला संस्कार है ये बारहवां संस्कार है आपका वेदारंभ संस्कार। उपनयन हो जाने के बाद ये संस्कार प्रारंभ होता है। इसका उद्देश्य है बालक को वेदों और धार्मिक ग्रंथों का ज्ञान प्रदान करना, ठीक है। ये कहाँ पे होगा आपका? गुरुकुल में जो आपका मतलब बालक है वो गुरुकुल में चला जाता है, वहाँ पे ब्रह्मचर्य में रहकर वेदों का अध्ययन ये प्रारंभ करता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है केशांत संस्कार। ये आपका तेरहवां संस्कार है। यह सोलह वर्ष की आयु में होता है। अब इसमें क्या रहेगा, ये आपके गुरुकुल में होगा। जब वह बालक ब्रह्मचर्य आश्रम में होगा तब इस संस्कार को संपन्न कराया जाता है। इसमें एक बार पुनः आपके जो केश हैं उन्हें काटा जाएगा, बालक के सिर पे एवं दाढ़ी के सारे बाल साफ कर दिए जाते हैं, ठीक है। यहाँ केशांत जो संस्कार है इसको इस तरीके से माना जाता है कि जब आपका आ, मतलब जो आपके सिर के बाल हैं वह हटा दिए जाते हैं तो विद्या ग्रहण करते हैं, उसमें विद्या अध्ययन करने में आपका आपका जो दिमाग है वह बहुत ज़्यादा अच्छे से लगता है, ठीक है। तो ये एक मतलब उस उस समय ये माना जाता था। अगर जिन भी लोगों से मतलब पढ़ाई नहीं हो रही है, मन में भटकाव रहता है, इस तरीके का कुछ होता है, तो आप भी इसको करके देख सकते हैं। आप अपने जो बाल हैं उनका दान कर दीजिए, मतलब बाल कटा लीजिए सारे, तो आपका पढ़ाई में और ज़्यादा अच्छे से मन लगने लगेगा, ठीक है। ये आप ट्राई करके देख सकते हैं। इसके बाद अगला जो संस्कार है ये आपका चौदहवां संस्कार है, समावर्तन संस्कार। समावर्तन संस्कार ये विद्या अध्ययन का अंतिम जो पड़ाव होता है। ये 25 वर्ष की आयु में यहाँ पे ब्रह्मचर्य आश्रम की जो अवधि है वह समाप्त होती है, ठीक है। किशोर है वह गृहस्थ आश्रम की ओर बढ़ जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप ब्रह्मचर्य आश्रम से गृहस्थ आश्रम में प्रवेश किया जाएगा, ठीक है। अलग जो रहेगा अपने गुरुजनों से आशीर्वाद लेके गुरुकुल को त्याग के अपने घर पे पुनः वापस अपने घर की ओर लौटेगा, ठीक है। इसके बाद आएगा आपका विवाह संस्कार। ये आप सभी का मतलब फेवरेट संस्कार हो सकता है कई लोगों का। तो विवाह संस्कार में क्या होता है, जब ब्रह्मचर्य आश्रम आपकी समाप्ति हो जाती है उसके बाद व्यक्ति है वह ब्रह्मचर्य आश्रम समाप्त करके गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है। गृहस्थ आश्रम का जो प्रवेश है वह विवाह संस्कार से ही माना जाता है, ठीक है। पुरुष महिला के साथ विवाह करेगा और जो आपका गृहस्थ आश्रम है उसमें प्रवेश करेगा, ठीक है। ये आपका विवाह संस्कार हो जाएगा। विवाह संस्कार जो होता है ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण संस्कार माना गया है, क्योंकि विवाह के पश्चात ही आप जो ऋण होते हैं उनसे मुक्त हो सकते हैं, ठीक है। उद्देश्य क्या है इसका? परिवार का निर्माण करना और उसकी निरंतरता को बनाए रखना। आजकल जो ये संस्कार है ये थोड़ा सा और लेट हो गया है, क्योंकि कई सारे जो एस्पायरेंट है आपके जैसे तो तीस की आयु को भी पार कर जाते हैं, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब ये एक वो हो गया है कि अगर नौकरी होगी तभी उनका विवाह होगा, ठीक है। कुछ ऐसे भी जो उन्हें कहेंगे मतलब भाग्यवान लोग हैं जो इसको 25 से पहले ही इस संस्कार का आनंद उठा लेते हैं, ठीक है। इसके बाद है आखिरी जो संस्कार रहेगा वह है आपका सोलहवां संस्कार, इसको कहते हैं अंत्येष्टि संस्कार। अंत्येष्टि संस्कार जब आपकी मृत्यु हो जाएगी तो जो अंतिम संस्कार है ये अंत्येष्टि संस्कार कहलाता है। इसका उद्देश्य होता है मोक्ष प्राप्ति की कामना। मृत्यु हो जाने के बाद मृत शरीर को जो रीति रिवाज है उसके द्वारा चिता में जलाया जाता है, ये आपका अंत्येष्टि संस्कार होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके जो सोलह संस्कार हैं वो यहाँ पे पूर्ण होते हैं। ये मतलब काफ़ी ज़्यादा रोचक है कि जो आपका विवाह संस्कार है उसके बाद जो सीधा आखिरी जो संस्कार होगा वो अंत्येष्टि संस्कार होगा। तो मतलब कई लोग इसको समझ रहे होंगे, विवाह होने के बाद सीधा आपका अंत्येष्टि ही होती है, उसके अलावा कुछ नहीं हो पाता आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसमें आ, जो संस्कार हैं इनका क्या महत्व है या इनकी क्या उपयोगिता है, ठीक है। आपसे ये फाइव मार्कर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट रहेगा आपका अनुशासन। आ, संस्कार क्या रहते हैं, व्यक्ति को अनुशासित जीवन में अनुशासित बना देते हैं, ठीक है। या फिर इस तरीके से कह सकते हैं इसको कि ठीक है, शिशु का जन्म हुआ उसके बाद वह विभिन्न संस्कारों के होते होते ब्रह्मचर्य, गुरुकुल, उसके बाद विवाह और उसके बाद आपका जीवन का त्याग करेगा। तो इस तरीके से जो जीवन है आपका वो एक अनुशासन के रूप में आपका जीवन पूरा होता है, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा वह रहेगा व्यक्तित्व का विकास। संस्कार होते हैं वो मानव व्यक्तित्व को विकसित करने में सहायक होते हैं। जैसे आपका था वेद, वेदों का आपने अध्ययन किया, ठीक है, गुरुकुल में रह के आपने ब्रह्मचर्य का पालन किया, उसके बाद विवाह आश्रम में गए। तो इस तरीके से जो स्टेप बाय स्टेप आपका जीवन है वो आपके व्यक्तित्व को, आपके जो आपके जो संस्कार हैं वो आपके व्यक्तित्व को निखारते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा समाज का नियंत्रण। अब देखिए समाज का नियंत्रण से क्या मतलब है आपका कि जो संस्कार है वो सामाजिक नियंत्रण की भूमिका का निर्वहन करते हैं। मतलब समाज का व्यक्ति पे जो नियंत्रण होता है वो संस्कारों के द्वारा ही होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट रहेगा आपका भौतिक और आध्यात्मिक ज़रूरतें। भौतिक और आध्यात्मिक ज़रूरतें, देखिए इसमें क्या रहेगा आपका, ये व्यक्ति अपनी जो भौतिक और आध्यात्मिक आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति संस्कारों के माध्यम से ही करता है, ठीक है। इसके बाद व्यक्ति अपने जो उसके सामाजिक दायित्व हैं या जो समाज में उसकी भूमिका है उनका उचित ढंग से निर्वहन कर सकता है संस्कारों से ही। संस्कृति और सभ्यता को बनाए रखने के लिए संस्कार महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा संस्कारों के महत्व में कमी, या फिर इसको इस तरीके से कह सकते हैं कि वर्तमान परि वर्तमान परिदृश्य में जो संस्कार हैं उनका महत्व क्यों कम हो रहा है, ठीक है। तो इसमें देखिए इसमें क्या क्या पॉइंट आपके हो सकते हैं। एक तो यही रहेगा कि जो आधुनिक शिक्षा पद्धति है वह व्यक्ति को संस्कारों से दूर लेती जा रही है, ठीक है। इसके बाद आपके जो पाश्चात्य संस्कृति है, जो वेस्टर्न कल्चर है, उसको अपनाया जा रहा है। तो वहाँ से क्या हो रहा है, जो हमारा जो भारतीय संस्कृति है, जो हिंदू संस्कृति है आपकी, वह कहीं ना कहीं पीछे छूटती जा रही है, ठीक है। तो ये जो संस्कार है इनका महत्व भी कहीं ना कहीं अब कम होता जा रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट रहेगा संयुक्त परिवारों का विघटन हो रहा है। अब क्या हो रहा है, देखिए पहले क्या होता था, आ, लोग संयुक्त परिवारों में रहते थे, तो जो आपके बुजुर्ग हैं, दादा दादी हैं, है ना, तो वह क्या है, उन्हें इन चीज़ों का ज्ञान होता था, वह आगे चल के अपनी जो आगे की पीढ़ियाँ उनको ये चीज़ें बताते थे। संयुक्त परिवार में क्या होता है, कई सारे आयोजन मिलके किए जाते हैं, ठीक है। जैसे बालक का जन्म हुआ तो वहाँ पे नामकरण हो रहा है, इस तरीके की जो भी आयोजन होते हैं वो साथ में किए जाते हैं। तो ये चीज़ें क्या है आगे बढ़ती चली जाती हैं। लेकिन अब क्या हो रहा है कि ये संयुक्त परिवार ही ख़त्म हो गए हैं। अब व्यक्ति अकेला रहना पसंद करता है, तो उसके बाद उसके जो बच्चे होते हैं वो भी अकेले रहते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि आपकी जो परंपराएं हैं वो आगे अगली पीढ़ियों तक पहुंच ही नहीं पाती हैं, ठीक है। उन्हें पता ही नहीं होता कि संस्कार क्या होते हैं। आप में से भी कई सारे ऐसे लोग होंगे जिन्हें ये पता ही नहीं होगा कि ये सोलह संस्कार उनके हुए थे कि नहीं हुए थे, या फिर आ, उनको इन सोलह संस्कारों के बारे में आ, पता ही नहीं होगा, है ना। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं जो संयुक्त परिवारों का विघटन हो रहा है उसकी वजह से ये आपका जो संस्कार है उनके महत्व को कहीं ना कहीं उनके महत्व में कमी आ रही है, ठीक है। इसके बाद संस्कार जो होते हैं एक जटिल प्रक्रिया होती है, आयोजन होते हैं विभिन्न प्रकार के अलग अलग आपके सोलह जो रहते हैं शुरू से लेकर आखिरी तक, उनमें काफ़ी खर्चा भी होता है, ठीक है। तो इसलिए भी लोगों ने इनको त्यागना शुरू कर दिया है। भौतिकवाद, आजकल जो व्यक्ति है वह भौतिकवाद की ओर काफ़ी ज़्यादा अग्रसर है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये काफ़ी पीछे छूट चुकी हैं, क्योंकि अब लोगों का एकमात्र उद्देश्य हो गया है जीवन का आपकी जो भौतिक आवश्यकता है उनको ज़्यादा से ज़्यादा पूर्ति करना, उन्हीं को भौतिक संसाधनों को जुटाना और उन्हीं के उसमें फंसा रहता है व्यक्ति, ठीक है। इसमें विभिन्न प्रकार के कर्मकांड होते हैं, तो आजकल ये कर्मकांड वैसे ही कम हो गए हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका नेक्स्ट पॉइंट है समाज का अस्तित्व। अब क्या है कि समाज का ही अस्तित्व कहीं ना कहीं बिखरने लगा है, तो संस्कार तो वैसे ही आपके लुप्त हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आप लिख सकते हैं यहाँ पे धार्मिक सुधार आंदोलन, जो धार्मिक सुधार आंदोलन चले, सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन चले, उनका भी कहीं ना कहीं इनके महत्व में कमी में उनका भी प्रभाव आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये जो संस्कार वाला टॉपिक है पूरे संस्कार के साथ आज कंप्लीट होता है।
इसमें नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और नया टॉपिक देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं जो मेंस इस बार लिख रहे हैं या आगे लिखेंगे या मेंस की तैयारी कर रहे हैं, उनके साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी अगर उन्हें इस तरीके का जो शॉर्ट नोट्स हैं वो नहीं मिल पा रहे हैं या फिर उन पर मटेरियल की कमी है, है ना, अगर वो कोचिंग नहीं जा पा रहे हैं तो वो आप अपने ये जो वीडियो है उनको उन तक पहुंचाइए, चैनल के बारे में उनको बताइए, क्योंकि ये पूरी तरीके से निःशुल्क है क्लासें यहाँ पे और उनको भी लाभ होगा इससे, किसी का भला कर सकेंगे। आगे भी हो सकता है इससे आपका भी भला हो जाए। इसी के साथ धन्यवाद, जय हिंद।